ईश्वर के बनाए गए मस्तिष्क ही पूरे शरीर को चलाता है और पूरे संसार को भी चलाता है। कहते हैं अगर मस्तिष्क आपका सही काम कर रहा है तो पूरी दुनिया आपको सफल नजर आएगी। इस मुद्दे पर आज बात करने के लिए हमारे साथ डॉक्टर अजय बाखला रिम्स के मनोचिकित्सक हैं। दरअसल आज सर, आज world mental day है, खास करके इस दिन को काफ़ी लंबे समय से लोग मनाते आ रहे हैं। क्या होता है मेंटल डे में, मस्तिष्क हमारे लिए कितना महत्व रखता है?
World mental health day है। हेल्थ डे का मतलब कि जैसे हम लोग शारीरिक स्वास्थ्य की बात करते हैं, उसी तरह मानसिक स्वास्थ्य की भी बातें करें। और ये समय होगा कि हम लोग ये समझ सकें कि मानसिक स्वास्थ्य हमारे लिए कितना ज़रूरी है और ये जन सामान्य को ये बातें अच्छे से पहुँच सके, इसलिए ही ये दिवस मनाया जाता है। आ, मानसिक स्वास्थ्य का मतलब है कि हम अपने मानसिक तौर पे कितने मजबूत हैं, मानसिक तौर पे हम कितने एक्टिव हैं, मानसिक तौर पे क्या हमें किसी नशे की ज़रूरत पड़ती है या नशा विहीन जीवन हम जी सकते हैं, मानसिक तौर पे क्या हमारे पास जब विषम परिस्थिति आती है, जो कठिन समय से समय आता है या हमारे मन के विपरीत बात हो जाती है, तब क्या हम उसको झेल पाने में समर्थ हैं या ना समर्थ हैं। क्योंकि ये निश्चित है कि हर एक के जीवन में कुछ ना कुछ भावनात्मक परेशानियां आएंगी, कुछ ना कुछ समस्या आएगी, कभी ना कभी उनको जीवन में फेलियर का सामना करना पड़ेगा और कठिन समस्याओं से गुजरना पड़ेगा। हम लोग ये मानते हैं कि कोई भी समस्या बहुत बड़ी नहीं होती है, ये आपका आ, हम लोग कहते हैं मानसिक ताकत होती है कि आप उसके साथ किस तरह से झेल सकते हैं, तो उसे बढ़ाना ही बहुत महत्वपूर्ण है।
सर, ये मानसिक बीमारी कैसे होता है, क्या कुछ इसके लक्षण होते हैं और ऐसे रोगियों की पहचान कैसे हो पाती है?
आ, मानसिक बीमारी आ, हमारे हम लोग कहते हैं कि मानसिक तौर पे जितना भी हमारा मानसिक कार्य है, सोचना, समझना, बोलना, आ, इन सब में कुछ गड़बड़ी आने लगती है कि हमें समझने में कुछ परेशानी होने लगी, कुछ बोलने में हम ठीक से नहीं बता पा रहे हों, कुछ हो सकता है कि हम आ, बहुत ज़्यादा गुस्सा करने लगे हों, या हो सकता है मुझे वहम बहुत ज़्यादा होने लगा हो, जो सामान्य तौर पे और लोगों को नहीं हो रहा लेकिन मुझे बहुत तरह का वहम हो सकता है। मुझे मैं बहुत ज़्यादा शर्मीला हो सकता हूँ, मैं बहुत ज़्यादा आक्रामक हो सकता हूँ, तो इस तरह की समस्या हो सकती है।
इसके बचाव के से पूर्व बचाव के लिए मरीज इससे, इससे उसके मरीज के परिजन इसके लिए क्या करें, कैसे डॉक्टरों से परामर्श लें और क्या कुछ इसके उपचार होते हैं?
बेसिकली जो रोकथाम है वो ये है कि हम अपना मानसिक स्वास्थ्य अच्छा रखें। मानसिक स्वास्थ्य कोई शरीर से अलग नहीं है, हम अपना शारीरिक स्वास्थ्य जैसे अच्छा रखते हैं तो ये शरीर का ही हिस्सा हमारा ब्रेन है, तो ब्रेन को अगर अच्छा रखना है तो हमें अपने शरीर को स्वस्थ रखना होगा। तो एक हम लोग कहते हैं एक्सरसाइज करना सबसे महत्वपूर्ण है, योगा करना इम्पोर्टेंट है, मेडिटेशन इम्पोर्टेंट है, अच्छा खाना पीना है, और सबसे जो ज़रूरी चीज़ है नशे से दूर रहना।
नशा जो है सबसे आज के समय में प्रमुख कारण है और ये नशा सिर्फ ऐसा नहीं कि शराब, गांजा, भांग ऐसा ही कुछ नशा है। अब मोबाइल एडिक्शन है, इंटरनेट का एडिक्शन है, लोग इंटरनेट गेमिंग और भी तरह तरह के एडिक्शन है। तो जितना आप एडिक्शन मुक्त जीवन जिएंगे उतना आप मानसिक तौर पे स्वस्थ रहेंगे।
सर, जिस तरह से पूरे देश में मनोरोगियों की जो लगातार बढ़ती संख्या है, एक बड़ी आबादी झारखंड में भी मनोरोगियों से भरा पड़ा है। खास करके इस बड़ी आबादी में डॉक्टरों का अभाव, मनोचिकित्सकों का अभाव। यहाँ अगर झारखंड की बात करें तो दो बड़े संस्थान हैं, रिमपास और सीआईपी। रिम्स अस्पताल भी सूबे का सबसे बड़ा अस्पताल है। यहाँ इसका अभाव के कारण कितना भार पड़ता होगा सर आप लोग भी यहाँ के डॉक्टर?
आ, ये थोड़े दुर्भाग्य की बात है, लेकिन बेसिकली जो हमारे यहाँ रांची में दो बहुत बड़े संस्थान हैं, सीआईपी है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट का है, वहाँ लोग आते हैं और इलाज करा के जाते हैं। रिनपास है, लेकिन वहाँ भी आ, हम लोग कहते हैं मैन पावर की काफ़ी कमी है, काफ़ी कम साइकेट्रिस्ट हैं, क्योंकि हमारे यहाँ साइकेट्रिस्ट की पढ़ाई ही नहीं होती है। जो भी होता है सीआईपी में होता है, लोग बाहर से आते हैं और पढ़ाई करके अपने अपने राज्यों में चले जाते हैं काम करने। लेकिन झारखंड में खुद का अपना कोई संस्थान नहीं है जहाँ की एमडी साइकेट्री या साइकेट्रिस्ट का ट्रेनिंग होता हो। तो जब यहाँ ट्रेनिंग ही नहीं होती तो यहाँ लोग भी नहीं मिलेंगे। तो अब इतने सारे मेडिकल कॉलेज खुल रहे हैं और इनफैक्ट रिम्स सबसे बड़ा अस्पताल है, यहाँ मैं इकलौता हूँ, मेरे अलावा और कोई कार्य करने वाला नहीं है। तो आप समझ सकते हैं कि बाकी मेडिकल कॉलेजों में क्या हाल हुआ।
आपकी ओर से आपका कुछ निजी राय होना चाहिए कि इन कमियों को, इन आवश्यकताओं को कैसे कमियों को पूरा किया जाए और आवश्यकताओं की भरपाई कैसे हो, इस पर भी कुछ सरकार को विचार करने की ज़रूरत है।
नहीं, डेफिनेटली मानसिक रोगों के संबंधित पढ़ाई जो जो मैंने बात की उसका सीट तुरंत शुरू किया जाना चाहिए। रिनपास में ये तुरंत हो सकता है और इवन रिम्स में भी अगर दो तीन लोगों को और अपॉइंटमेंट हो जाए तो और भी जल्दी यहाँ भी पढ़ाई हो सकती है, चीज़ें बन सकती हैं। अभी बहुत बहुत सारी संभावनाएं हैं जो यहाँ हो सकती है।
बहरहाल आज world mental health day है और ऐसे में विभिन्न जानकारी के साथ डॉक्टर अजय बाखला ने हमें कई महत्वपूर्ण चीज़ बताई। इन्होंने ये भी कहा कि अब भी मनोरोगियों की संख्या लगातार बढ़ रही है, लेकिन डॉक्टरों की कमी है। आपको बता दें कि पूरे झारखंड में करीब 90 मनोचिकित्सकों के भरोसे पूरे राज्य के मनोरोगी अब तक हैं। ऐसे में सरकार को इस ओर गंभीरता से ध्यान देने की जरूरत है ताकि मनोरोगियों का बेहतर चिकित्सकीय इलाज हो सके। अपने सहयोगी राजेश के साथ मोइजुद्दीन, samacharplus, ranchi.